हो आप हेलो दोस्तों अगर आपने केरियार आइटी मदर बनाना चाहते तो जल्दी से जल्दी मेरा यूट्यूब चैनल सब्राइब कीजिए यूट्यूब चैनल को सब्राइब करने के लिए यूट्यूब ऑपन कीजेगा यहां पर सर्च बार में विशेश मलीक टाइब कीजिए सेव ताकि सारे नोटिफिकेशन आपको डिस्प्ले हो जब भी मैं कोई भी अपनी नई वीडियो अपलोड करूँ अब सब्सक्राइब करने के बाद यहां पर प्लेलिस्ट पर क्लिक कीजिएगा और यहां पर विंडोस अवर 2012 की हिंदी में वीडियो देख सकते हैं जोगी 126 है CCNA Switching 41 CCNA Routing 72 यह बहुत सारे वीडियो दोस्तों मेरा चैनल जो है वे वर्ल्ड का सबसे बड़ा चैनल है विंडोस अवर 2012 की वीडियो का Hello दोस्तों मेरा नाव Mrs. Malik है इस वीडियो में हम लोग Linux Operating System की Basic Commands को Discuss करने वाले हैं देखें दोस्तों इस वीडियो के अंदर जो हम लोग commands discuss करने वाले हैं वो है Drap, Locate and Find Command दोस्तों तीनों ही command Linux Operating System के अंदर यूज की जाती है सर्च करने के लिए अब तीनों में conditions थोड़ी अलग-अलग है जैसे कि मैं यहाँ पर आपके सामने टर्मिनल ओपन करता हूँ और सबसे पहली command जो मैं आपको शो करता हूँ वो है Grap command दोस्तों Grab command जो है वो इस्पेस ले यूज की जाती है किसी भी file के content में सर्च करने के लिए ठीक है अब कैसे हम लोग search करते हैं जैसे कि एक छोटा सा example मैं आपको यहाँ पर शो करता हूँ cat space root partition के अंदर etc directory के अंदर एक pastwd file है इस file के अंदर बहुत सारे contents available है अब आपको इस file के अंदर के content जो है अगर वो आपको search करने है तो इसके लिए हम लोग command यूज करते हैं graph space और किस word को आप search करना चाहते हैं जैसे कि मुझे root word search करना है किस file के अंदर search करना चाहते है root partition के अंदर etc directory के अंदर search करना है passwd file में root word search करना है type करके आप enter की press कीजिए तो दोस्तो इस file के अंदर जिस जिस line में आपको root word use हो रहा है तो इस file के अंदर जहां पर भी root word use हो रहा है उस line को आपको show करनेगा grab command के द्वारा तो आप यहां पर देख भी सकते हैं line आपको show हो रही है अगर दोस्तों आप चाहते हैं कि ये root word pastwd file के अंदर किस line में use हो रहा है, वो line number भी आप देखना चाहते हैं, तो दोस्तों आप यहाँ पर hyphen n भी use कर सकते हैं, तो grab space hyphen n space जिस word को आप search करना चाहते हैं, और जिस file में आप search करना चाहते हैं, टाइप करके आप enter की press कर दीजि आप यहाँ पर दोस्तों line number भी देख सकते हैं, कि first line में और tenth line में root word यूज़ हो रहा है, इसके बाद दोस्तों अगर आप check करना चाहते हैं कि बही, total कितनी line में root word यूज़ हो रहा है, pastwd file के अंदर, तो आप यहाँ पर hyphen n की जगे, hyphen c भी use कर सकते हैं, टाइप करके आप enter की press कीजिए, तो केवल दो line ऐसी हैं, जिसमें root word यूज़ नहीं हो रहा है, sorry, root word यूज़ हो रहा है, तो दोस्तों इस तरह हम लोग Linux operating system के अंदर grab command को यूज़ करते हैं, तो इसके बाद next जो हम लोग command यूज़ करने वाले हैं, दोस्तों वो है locate command, दोस्तों locate command जो है, वो space ली यूज़ की जाती है, Linux operating system के अंदर, complete machine की अंदर किसी भी एक particular file को सर्च करने के लिए, हम लोग command यूज़ करते हैं, locate, अब इसको यूज़ कैसे करते हैं, वो देखे ज़रा, दोस्तों locate command को run करने के लिए, just आप locate type कीचिए, space, अब आप अपनी machine के अंदर किस file को करना चाते हैं, जैसे कि मैं चेक करना चाता हूँ कि passwd, मैं चेक करना चाता हूँ मेरी machine के अंदर किस किस location पर passwd नाम की file आपको available है, या कहां कहां पर available है, तो locate type करके, file name type करके, enter की आप press कर दीजिए, तो दोस्तों हमारी machine के अंदर, जिस भी location पर passwd नाम की file यूज़ हो या जिस file name में भी passwd word use हो रहा है, वो आपके सामने complete search करके आपको show कर देगा, जैसे कि, यहां पर जो output आपको show हुआ है, उसमें सभी file के अंदर, आपको passwd word use हुआ आपको दिखाई दे रहा है, देख सकते हैं दोस्तों, कोई भी file ऐसी नहीं है, जिसमें passwd word use नहीं हो रहा है, देख रहे हो दोस्तों, ठीक है, इसके बाद दोस्तों, एक थोड़ा सा और आपके सामने यहां पर आपको बताना चाहूंगा, अगर आप search करना चाहते कि pass, word से start होने वाली, सारे file आप show करना चाहते हैं, या देखना चाहते हैं, तो आप pass और star use कीजिएगा, type करके enter की press कीजिए, तो pass से start होने वाली, कोई भी file आपके पास में नहीं है, लेकिन अगर आप यहां पर, pass से start होने वाली, और pass से end होने वाली, सभी file आप देखना चाहते हैं, तो type करके enter की press कीजिए, तो आप यहां पर उसका output देख सकते हैं, दोस्तों, अगर आप यहां पर, मैं यह condition और आपके सामने रखता हूँ, जैसे की, मैं यहां पर, p capital कर देता हूँ, दोस्तों, अगर आप, चाहते हैं, कि capital P से start होने वाली, pass wd file, आप सर्च करना चाहते हैं, अपनी machine की अंदर, तो यहां पर capital P, ध्यान लगतना, आप enter की press कर दीजिए, तो आपकी machine के अंदर, कहीं पर भी capital P से start होने वाली, pass wd file अवेलेबल नहीं है, लेकिन दोस्तों, अगर आप इसे capital को, ignore कराना चाहते हैं, तो आप यहां पर, hyphen i use कीजिएगा, ignore कराने के लिए, तो, जिस भी file में, capital p use हो रहा है, या small p use हो रहा है, pass wd file के लिए, तो वो आपको show करा दी जाएग टाइप करके आप enter की प्रेस कीजिएगा, तो आप यहां पर देख सकते हैं, दोस्तों, तो i जो है, वो especially use किया जाता है, ignore कराने के लिए, तो दोस्तों, अभी तक हम लोगों ने दो command discuss की, grab और locate, जो की use की जाती है, search purpose के लिए, तो दोस्तों, next command जो हम लोग use करने वाले है वो है, find command, दोस्तों, find command जो है, वो Linux operating system के अंदर, एक particular location पर search करने के लिए, यूज की जाती है, जैसे की, माली जीए, मैं root partition के अंदर, etc directory के अंदर, find करना चाहता हूँ, किसी भी file को, name के द्वारा, तो name के द्वारा, आप यहां पर hyphen name यूज करेंगे, ओ, sorry, hyphen name, space, किस file को आप search करना चाहते हैं, जैसे की, pastwd file को ही मुझे search करना है, type करके enter की प्रेस कीजिए, तो root partition के अंदर, etc directory के अंदर, जिस भी location पर pastwd नाम की file available है, वो आपको show हो जाएगी, इसी तरह, दोस्तों, अगर आप चाहें तो, pastwd से, end, sorry, start होने वाली, आपको file देखनी है, तो आप यहाँ पर देख सकते हैं, वो भी आपको show हो जाएगी, इसके बाद, अगर आप किसी भी file को size के according सर्च करना चाहते हैं, जैसे कि, दोस्तों, size के according सर्च करने के लिए हम लोग यहाँ पर एक second wait कीजिएका, तो find, space, root partition के अंदर, etc directory के अंदर, जितनी भी 2MB, exact 2MB की जितनी भी file हैं, वो आपको show हो जाएगी, तो आप यहाँ पर hyphen size use कीजिएगा, तो find, space, etc directory के अंदर, 2MB की, exact 2MB की जितनी भी file हैं, वो आपको show हो जाएगी, तो आप यहाँ पर देख सकते हैं, कि etc directory के अंदर, 2MB की केवल, एक ही file है, इसके बाद, 2MB से ज्यादा की जितनी file हैं, वो आपको show हो जाएगी, तो plus 2MB, enter की press कीजिए, तो 2MB से ज्यादा की केवल 2 file हैं, इसके बाद, 2MB से अगर, कम की file देखना चाहते हैं, तो आप minus use कीजिएगा, और enter की press कीजिए, तो इसके अंदर, 2MB से कम की size की बहुत सारी file अविलेबल हैं, तो इस वीडियो के अंदर, दोस्तों हम लोगों ने 3 command discuss की, वो है, grab, find और locket, तो इस वीडियो के अंदर, दोस्तों इतना ही, बाकी हम लोग Linux operating system की वीडियो को continue रखेंगे, थाइगे, तोस्तों आपके अंदर, तोस्तों आपके अंदर, तोस्तों आपके अंदर,